कंगना रनौत ने रनबीर कपूर को लेकर एक बार फिर से चौकार देने वाले खुलासे किये हैं कंगना ने एक बार फिर से अपनी पोस्ट में दावा किया है कि आलिया और रनवीर की ये जो शादी है ये सिर्फ और सिर्फ ब्रहमास्टर के तीन फिल्मों के कॉंट्राक्ट के लिए की है रनवीर ने शादी और बच्चा भी एक ट्रिक है कंगना ने कहा कि 2012 के आसपास की बात है रनवीर कपूर मेरे घर पर धमक जाया करता था और मुझसे डेट करने की भीख मांग रहा था तभी रनवीर ने मुझे बताया था कि उन्हें एक तीन फिल्मों की डील मिलेगी अगर वो पापा की परी को डेट करते हैं कंगना ने कहा कि तब मैंने उस पर जादा बात नहीं की और ना ही रनवीर को भाव दिया लेकिन वो अलग-अलग नंबर से मुझे कॉल करता रहा कंगना का दावा है कि रनवीर ने उन्हें कहा कि शादी जो है वो फेक है और बच्रा तो ट्रिक है फिल्म को प्रमोट करने के लिए कंगना ने आगे कहा कि ये लोग ऐसे राक्षिस है जो किसी भी हद तक गिर जाते हैं अपनी फिल्मों को चलाने के लिए उन्हें प्रमोट करने के लिए कंगना रनौत ने कहा कि जस वक्त में Queen फिल्म कर रही थी और उस फिल्म की शूटिंग पैरिस में चल रही थी तब रन्बीर पैरिस भी आ गया उसने मेरे सेट को विजिट किया और उसके बाद से ही वो मेरे साथ अजीब सा बिहेव करने लगा और बार बार मुझसे मिलता रह है कि वो रन्बीर को ignore करती रही फिर भी 2016 में रन्बीर कपूर उनके पीछे एक बार फिर से पढ़ गए वो जिस बायोपिक में काम कर रहे थे उसमें सेकंड लीड का रोल निभाने के लिए आपको बता दे कि ये बायोपिक संजु की बात हो रही है और शायद संजु का जो एक बार फिर से मुझे फिल्म उफर दी लेकिन मैंने फिर वो फिल्म रिजेक्ट कर दी और इससे उसकी इगो हर्ट हो गए लेकिन उसके बावजुद मुझे समझ नहीं आता है कि मैं इस बंदे को मीडिया में बैश करती हूँ पबलिकली इतना कुछ बोलती हूँ उसके ब कि यह दावे सही है क्या कोई फिल्म के लिए किसी से शादी कर लेगा किसी के साथ बच्चा पैदा करेगा और क्या पुरी सोसाइटी को बेवकूफ बनाएगा सिर्फ एक फिल्म के लिए आप ही बताईए कि रनवीर कपूर जो एक बड़ी फिल्म फैमिली से बिलॉंग करत कि झाले है कि एक बड़ी फिल्म कर दो एक बड़ी लेगा पाले है कि यह रहता है तादा के बिलॉंग के लिए पी ङवरी तह ही तो पाले है कि यह दुरी।